नमस्कार दर्शक मित्रों, JD cooking class में आप सर्व का हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं कुरकुरी चटपटी potato rings. Potato rings बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं, उसे अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। उसके अंदर हम डालेंगे वन टेबलस्पून मैदा, टू टेबलस्पून रवा, उसके बाद डालेंगे थ्री टेबलस्पून corn flour और बारीक कटा हुआ धनिया। अब potato Rings को ज़्यादा स्पाइसी बनाने के लिए हम डालेंगे मसाले। सबसे पहले वन टेबलस्पून chilli flakes, उसके बाद एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। अब हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और उसके बाद डालेंगे आधा चम्मच काला नमक। अब लास्ट में ऐड करेंगे हरी मिर्च, लहसुन, अदरक की पेस्ट, एक चम्मच ली है मैंने। अब सभी चीज़ों को हम हल्के हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेस करेंगे तो शायद आलू बहुत चिपचिपे हो जाते हैं, इसलिए हमें हल्के हाथों से सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेनी है। और बाद में इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच तेल और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। अब इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हम हाथ में लेकर के रिंग बना लेंगे। Rings आपके हाथ में चिपक ना जाए, इसलिए थोड़ा-थोड़ा ऑयल आप हाथ में लगा सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने मसाले में से सभी Rings तैयार कर ली है। अब हम तेल गरम करेंगे और, अ, मीडियम आंच पर, मीडियम फ्लेम पर हमें सभी Rings को तल लेना है। अ, मीडियम आंच पर जब तक हमारी Rings गोल्डन ब्राउन कलर की ना हो जाए तब तक हमें उसे तलना है। अ, लो मीडियम फ्लेम ही रखना है। बहुत फास्ट गैस रखेंगे तो जल्दी से ब्राउन कलर की हो जाएगी और अच्छे से पकेगी नहीं, इसलिए सभी Rings को अच्छे से पकने देने के लिए, कुरकुरी बनाने के लिए हमें लो मीडियम फ्लेम में ही इसे तलना है।
तो दोस्तों, ऐसा स्पाइसी और कुरकुरा नाश्ता हम चाय के टाइम पर बना सकते हैं। बहुत जल्दी से भी बन जाएगा और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो चाय के टाइम पर इसे ज़रूर से ट्राई करिए। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि सभी rings गोल्डन ब्राउन कलर की हो गई है। अब उसे तेल में से हम निकाल देंगे। तो लीजिए गर्मा गर्म potato Rings तैयार है। अब इसे हम गर्मा गर्म चाय के साथ या हरी चटनी के साथ या टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगता है उसके साथ आप खा सकते हैं। तो दोस्तों, आप भी ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपनी कमेंट करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और ऐसी ही इंडियन रेसिपी देखने के लिए हमारी चैनल JD cooking class को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Thank you. जय हिंद।